सरकार ने काम नहीं
देश का प्रधानमंत्री होते हुए झूठ बोलता है, घर का घर चौधरी झूठ बोलेगा देश का नाश, घर का नाश होगा।
जी सरकार तो झूठी सरकार ना तो आज लोग कोई आई ना गहने की, ये तो बाजीगिरी है बिल्कुल।
क्या हो सकता है इसका रास्ता?
आंदोलन के अलावा रास्ता दिख तो नहीं रहा कुछ भी। जी मानता नहीं इस घमंडी प्रधानमंत्री नहीं, प्रधानमंत्री देश का राजा हो और यू घमंड में आया बैठा।
ये BJP नहीं थोड़ा सा उन्हीं की चार बीस, चार सौ बीस है।
कोई भी वोट नहीं देना, काम भी नहीं बनाते भाजपा कार्यकर्ता को।
uttar pradesh के चुनावी माहौल में हम पहुंचे हैं पश्चिमी uttar pradesh के एक और जिले में, वो जिला जो अपने गन्ने के लिए जाना जाता है, जहां का गेहूं पूरे देश में पहुंचता है, जहां की सरसों हर खेत से कहीं ना कहीं आपके घरों तक भी पहुंचती होगी। हम मौजूद हैं शामली में, और शामली में जब जयंत चौधरी पहुंचते हैं, किसानों का आह्वान करते हैं, तो सरकार के तीन कानूनों पर सीधा कटाक्ष करते हुए सवाल करते हैं कि जब ये कानून हित में ही नहीं है किसानों के तो लागू क्यों किया जा रहा है। और ऐसे में किसान क्या सोचते हैं, ये परिवार क्या सोचते हैं जो सालों से शामली के इस गांव में रहते हैं और लगातार अब अपनी मांगों को लेकर के सरकार से सवाल करना चाहते हैं। हम मौजूद हैं इस वक्त इस ग्राम पंचायत जंधेड़ी में, जहां पर हमारे साथ में किसान हैं, परिवार के लोग हैं और गांव के पुराने लोग भी हैं जिन्होंने सालों से यह सियासत देखी, लेकिन अब आने वाले पंचायत चुनाव के मद्देनजर क्या सोचते हैं और खास तौर पर किसानों के मुद्दे को लेकर के जिस तरीके से सियासत, किसानों की मांग और विपक्ष का रुख कायम है, ऐसे में ये किसान क्या सोचता है और वो कहां जाने वाला है, चलिए बात करते हैं। दादा आप बताइए, इस बार का जो पंचायत चुनाव है एक दो महीने में होने वाला है, इस बार क्या माहौल नजर आ रहा है, क्या दिमाग में आ रहा है,
माहौल नजर आ रहा कि सत्ता को परिवर्तन करा जाएगा, सत्ता को परिवर्तन करा जाएगा, वोट नहीं दिया जाएगा BJP को।
क्या ऐसी नाराजगी क्यों है, क्यों आपको लगता है कि सरकार ने काम नहीं
देश का प्रधानमंत्री होते हुए झूठ बोलता है, घर का घर चौधरी झूठ बोलेगा देश का नाश, घर का नाश होगा। ऐसे ही बना है देश बड़ा घर, और झूठ बोलता है, बोलता है आमदनी दुगनी करूंगा, जितनी है हमारी तो उतनी छोड़ दो। वो
किसान की जो योजनाएं हैं सरकार ने इतनी चलाई, किसी का फायदा आपको मिला है? कोई दो हजार रुपए के जो स्कीम है?
कोई एक बार आया हमारे तो फिर आए ही नहीं, दो दो बार कागज लगा लिए हमारे तो फिर आए नहीं, दो दो हजार रुपये वे आए नहीं हमारे आज लो।
और हमारे आए नहीं, कतई भी मेरे आए नहीं हरिपुर तो है, मैं बिल्कुल नहीं आया एक भी पैसा।
हाँ ही नहीं, एक बार आया के फिर एक भी पीछा नहीं आज भाई को तो एक भी नहीं
और पटवारी सटवारी को सबको दे लिया कागज और एक भी वो नहीं आया पैसा।
दो दो बार दे लिए कागज हमने।
लोग उनसे बात करते हैं। दादा आप बताइए, सरकार एक तरफ बार बार कह रही है कि संवाद के लिए हम तैयार हैं, किसानों के साथ बारह बार बात हो चुकी है, वो कह रहे हैं कि कुछ लोग हैं जो गुमराह कर रहे हैं, आपको लगता है ऐसा हो रहा है?
जी सरकार तो झूठी सरकार ना तो आज लोग कोई आई ना गहने की, ये तो बाजीगिरी है बिल्कुल।
क्या आंदोलन ही इसका सल हल हो सकता है? सरकार के साथ में संवाद की जरूरत है, संसद में चर्चा भी चल रही है, इसका रास्ता आपको क्या लग रहा है, क्या हो सकता है इसका रास्ता?
आंदोलन के अलावा रास्ता दिख तो नहीं रहा कुछ भी। जी मानता नहीं इस घमंडी प्रधानमंत्री नहीं, प्रधानमंत्री देश का राजा हो और यू घमंड में आया बैठा। प्रधानमंत्री को झुकना चाहिए जनता के सामने।
और यू किसी के भी सामने नहीं झुक रहा।
नहीं, लेकिन वो उनका कहना है कि एमएसपी जारी रहेगी, आप भरोसा रखिए।
अरे एमएसपी पे जारी तो रहेगी, कानून क्यों नहीं बनाता फिर यू? कानून बनाना चाहिए नहीं से, लिखित में दे कानून में और तो बना दे जिन्हें उल्टे नहीं लेता यू।
इस कानून में और आपको कहाँ कमी लग रही है?
उन कानून में नू कहे कि इनमें कुछ नहीं, अरे कुछ नहीं इन्हें उल्टे ले जाए जिब कुछ नहीं है।
हाँ। दादा, हम आपसे ये करना चाहते हैं, कुछ आंदोलनकारी हैं, 26 जनवरी को क्या हुआ पूरे देश ने देखा, आपको लग रहा है कि किसान के अलावा भी कुछ लोग ऐसे हैं जो या तो माहौल खराब कर रहे हैं या सरकार को बदनाम कर रहे हैं, वो किसके हिसाब से बोल रहे हैं?
और करिए हमारे से।
आज अजी किसान तो बिल्कुल शांत रहता। सब सब उन्हीं के वजह से यू कारण हुआ हुआ। उन्होंने ही सुनो तो हम तो दिल्ली का क्या रास्ता जाने। हमें तो जहाँ को पुलिस लेकर चली वहाँ को चल पड़े, आगे तो पुलिस थी।
लेकिन वहां पे तो रूट तोड़ा गया, रूट के अंदर चले गए, लाल किले तक पहुंच गए,
बकवाद है ये तो सब बकवाद है, उन्होंने ही तोड़ा भाई BJP ने। ये BJP ने ही तोड़ा सब, उन्हीं की चार बीस, चार सौ बीस है।
और जिन पे मुकदमे हो रहे हैं, जिनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है।
उन, उनका राज है, कुछ ही कर लो।
आगे भरोसा आपको लग रहा है जिस तरीके की स्थिति इस वक्त बनी हुई है, सर पे चुनाव भी है, पंचायत चुनाव में इसका असर दिखेगा आपको लग रहा है?
पूरा दिखेगा। भाजपा को कोई भी वोट नहीं देना, काम भी नहीं बनाते भाजपा के कार्यकर्ता को। ऐसा दिन हो रहा, ऐसा दिन हो रहा बिल्कुल। जो किसानों की मानना का ठीक है, नहीं तो कुवंगा लगा लो।
कहीं ना कहीं किसानों का यही मानना है कि वो इस आंदोलन से लगातार जुड़े हैं, वो पीछे नहीं हटेंगे और सरकार से लगातार सरकार से सवाल भी कर रहे हैं कि जिन कानूनों को लेकर के आपत्तियां हैं उस पर विचार किया जाए। हम मौजूद थे शामली के इस गांव में, जहां पर किसानों से हमने बात की, परिवारों से बात की और वो सब कहीं ना कहीं किसानों के साथ खड़े नजर आते हैं और इस बात का आह्वान करते हैं कि अगर कानून में आपत्तियां हैं तो उसको सरकार सुने और किसान जो बॉर्डर पर डटा है उनकी संवेदनाओं और उनकी बातों को मद्देनजर रख के ही आगे कार्रवाई करे। शामली से कैमरामैन संजय सिंह के साथ अभिषेक मिश्रा।